नमस्कार दोस्तों, अगर आप मशरूम की खेती कर रहे हैं तो black mold जैसी एक बीमारी होती है जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। black mold जो बीमारी होती है ये oyster, milky या button किसी भी मशरूम में लग सकती है। और अगर ये बीमारी आती है तो ये स्टार्टिंग में क्या होता है कि आपके बैग में छोटा सा ब्लैक स्पॉट दिखाई देता है जो धीरे धीरे वो बढ़ता चला जाता है। अगर आप सही समय पर उसका treatment नहीं करते हैं तो बहुत तेज़ी के साथ ग्रोथ करता है और जब इसका ग्रोथ होने लगेगा तो उसके आसपास की जो आपने मशरूम लगा रखे थे, जो आपने बीज मिला रखा था भूसे में, उसकी ग्रोथ रुक जाती है। तो उससे क्या होगा, आपको नुकसान होगा। तो इस black mold का जो है आपको सबसे पहले तो सही समय पे उसको देख रेख करना है और समझना है, आइडेंटिफाई करना है कि ये black mold ही है। अगर आपने पहचान कर लिया है कि black mold की बीमारी लग चुकी है, छोटे-छोटे ब्लैक स्पॉट दिखाई दे रहे हैं आपके मशरूम के बैग में कहीं-कहीं, तो इसका मतलब है इसका treatment आपको करना है। कई बार क्या होता है कि आपके पूरे बैग में ही कालापन दिखाई देता है, यानी पूरा बैग एक तरफ से काला होना शुरू होता है और धीरे-धीरे बढ़ता चला जाता है। तो वो black mold की बीमारी नहीं होती, इस चीज़ को आप बिल्कुल समझने की कोशिश कीजिए। इसमें क्या होता है कि अगर पूरा बैग आपका काला हो रहा है तो इसका मतलब आपने कुछ गलती और कर रखा है जिसकी वजह से पूरा बैग काला हो रहा है। उसमें क्या होता है कि आपने भूसा जो है अगर बहुत पुराना इस्तेमाल किया था और या तो भूसा कभी बारिश में भीग गया था और सूख गया था, फिर उसको इस्तेमाल किया आपने, तो ऐसे में बैग काला होने के चांस रहता है। या कई बार आपने बिजाई करते समय नमी ज़्यादा होती है, उस समय आप बिजाई कर देते हैं तो भी जो है जो बीज होते हैं वो स्पॉन वो सड़ जाते हैं और बैग धीरे-धीरे काला होने लगता है। तो अगर पूरा बैग काला हो रहा है तो उसका कोई सोल्यूशन नहीं है, ध्यान रखिएगा। तो ये तो आपकी गलती की वजह से हो रहा है। लेकिन अगर black mold का इन्फेक्शन हुआ है तो वो क्या होगा, जैसे सपोज आपने oyster mushroom की farming शुरू किया है तो उसमें क्या होगा, पूरे भूसे में आप देखेंगे पन्नी के बाहर से दिखाई देता है कि धीरे-धीरे सफ़ेद माइसीलियम रन कर रहा होता है, बैग में एक ही कलर दिखाई देता है, व्हाइट कलर का। उसके अलावा कहीं अगर आपको ब्लैक स्पॉट दिखाई दे रहा है, ब्लैक काले कलर, कलर का धब्बा दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब है कि वो जो है black mold है। और ये एक तरह का फंगस है जिसका इन्फेक्शन हो, होने पर आपके मशरूम को नुकसान करता है। तो इसका treatment सही समय पर होना चाहिए। पहचान आपने समझ लिया, अब इसका treatment कैसे करेंगे। इसके लिए क्या करना है, बाविस्टीन या कार्बेंडाजिम आपके पास दवा होगा, नहीं है तो ऑनलाइन आप मंगा लीजिएगा। एक लीटर पानी में एक ग्राम का घोल बनाना है। अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है तो आप आधा ग्राम का आधा लीटर पानी में घोल बना सकते हैं। घोल बनाने के बाद आपको एक, एक जो है सिरिंज लेना पड़ेगा, मेडिकल स्टोर से आप सिरिंज ले लीजिएगा और निडल भी ले लीजिएगा और उसी में इसको भर लीजिएगा। भरने के बाद जहाँ पर स्पॉट दिखाई दे रहे हैं उसके अंदर पॉलीथीन के अंदर निडल को घुसाइए और हल्का हल्का स्प्रे मार दीजिए। जो स्पॉट दिखाई दे रहा है सिर्फ उसी पे मारना और कहीं नहीं मारना है। जो स्पॉट ब्लैक कलर का दिख रहा है वो पूरी तरह से अगर गीला हो जाएगा, नमी उसमें आ गई, आपने जो दवा मिलाया था इस, इसके माध्यम से, तो वो जब गीला हो जाएगा तो आप देखेंगे 24 घंटे के अंदर वो धीरे-धीरे गायब हो जाएगा, वो ख़त्म हो जाएगा। आप नेक्स्ट डे जाके देखिएगा वो बिल्कुल कम हो चुका होगा। अगर गायब नहीं होता है तो दो, दो दिन के अंतराल पे एक बार फिर से कहीं अगर स्पॉट थोड़ा बहुत दिखाई दे रहा है तो यही प्रक्रिया दोबारा दोहरा दीजिए। Black mold की जो बीमारी है पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी।
तो मुझे उम्मीद है कि जो black mold bimari का treatment है वो आपको समझ में आ चुका होगा। इसमें कोई डाउट है, आपका कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट करके। और इन्फॉर्मेशन कैसी लगी ये भी आप बता सकते हैं कमेंट करके। और चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि इस तरह की जो भी जानकारी मैं अपलोड करूं उसकी जानकारी आपको मिलती रहे। Thank you so much.